Coming for the throne.
Episode की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है दो गिलास दूध को और वो सोची रही होती है तभी तक। इधर हमें दिखाया जाता है कि इधर दो बंदे लड़ाई कर रहे होते हैं, वो भी एक लोटस को लेके कि ये कौन सी प्रजाति का लोटस है, ये पाइथन रेड लोटस है या फिर कोई और लोटस है। और इसी बात को लेकर इन दोनों में बहुत देर से झगड़ा हो रहा होता है कि इसके ऊपर ये जो येलो डॉट्स है, ऐसा है, वैसा है, कैसा है। तभी वहाँ पर किंगयून आ जाता है और वो बोल रहा होता है, ये कोई पाइथन रेड लोटस नहीं है और ना ही ये स्पिरिट रेड लोटस है, ये एक लस्ट रेड लोटस है। तो वो लोग कहने लगते हैं, आखिर ये बच्चा कौन है और ये यहाँ पे कैसे आ गया और बीच में हमारी दखल अंदाजी दे रहे हो? वो लोग कहने लगते हैं कि बच्चे तुम यहाँ से चले जाओ, क्योंकि हमने कभी भी लस्ट रेड लोटस के बारे में नहीं सुना है। क्योंकि कहने लगता है, तुम लोग इस पर यकीन करो या ना करो या फिर तुम लोग मेरी बातों को नजरअंदाज कर दो, लेकिन जो मैं कह रहा हूँ वो बिल्कुल सच है। और तुम इसके बॉटम के नीचे भी देख सकते हो कि जो मैं कह रहा हूँ वो बिल्कुल सच है और तुम लोग जिसके बारे में बात कर रहे हो वैसा बिल्कुल भी नहीं है। तब वो बंदा कहने लगता है उस लेडी से कि ये बेकार सा बच्चा यहाँ पे क्या कर रहा है, इसे जल्दी करो और इस अल्केमिस्ट हॉल से बाहर निकालो। तो वो लेडी आती है और कह रही होती है, अगर आप लोग ऐसे ही झगड़ते रहें तो इस बात का कोई भी मतलब नहीं निकलने वाला है। ये जब कह रहा है कि उस लोटस के नीचे एक निशान बना हुआ है तो आप लोग उसे एक बार चेक क्यों नहीं कर लेते और फिर दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए कि कौन सही और कौन गलत। तो फिर वो जो टकला वाला बंदा होता है वो उस लोटस को ध्यान से देखने लगता है और कह रहा होता है, हाँ ये बच्चा बिल्कुल सही कह रहा है, ये हम बेवकूफ़ नहीं बना रहा है। लेकिन वो जो बंदा होता है वो कह रहा होता है, बूढ़ा कहीं के, तुम किसी की बातों पर आसानी से विश्वास कर लेते हो, तुम्हें क्या लगता है ये बच्चा हमसे सच कह रहा है? तो वो कहता है, टकला वाला आदमी के लिए तुम खुद ही देख लो, जब ये खुद देखता है तो इसे अभी भी अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा होता है कि क्या ये सचमुच है। उसके बाद वो जो टकला वाला आदमी होता है वो क्विंगयून से पूछ रहा होता है, फ्लेमिंग रेड लोटस और ऑर्डिनरी रेड लोटस में क्या फ़र्क है, क्या तुम इसके बारे में मुझे बता सकते हो? मैंने इसके बारे में कभी पहले नहीं सुना है। क्विंगयून कहता है कि मैं तुम्हें इसके बारे में क्यों बताऊं? तो फिर वो लोग क्विंगयून को लालच देने लगते हैं कि अगर वो इस लोटस के बारे में इन लोगों को बता देगा तो वो लोग उसे सेकेंड लेवल का एक्सेलर देंगे। लेकिन वो कहता है कि मुझे ये सब पोशन वोशन नहीं चाहिए। तो दूसरा बंदा कहता है तो तुम्हें आखिर इस चीज़ के बदले में क्या चाहिए? और फिर वो वहां से जाने लगता है। तो वो जो टकला वाला बंदा होता है वो कहता है कि मैं मैं एक एल्केमी हूँ और मैं तुम्हें कुछ भी दे सकता हूँ, लेकिन तुम्हें वो चीज़ ही नहीं चाहिए। क्विंगयून कहता है जो मुझे चीज़ चाहिए वो तुम मुझे बनाकर कभी भी नहीं दे सकते हो, और ये कितनी शर्मनाक बात है तुम्हारे लिए। तो फिर ये लोग उसे और भी लालच देने लगते हैं और ये टकला आदमी किंगयून से कह रहा होता है कि अगर तुम्हारे जवाब ने मुझे सेटिस्फाई कर दिया तो मैं ये तुम्हें रेड लोटस दे दूंगा। तो वो कहता है क्या बस यही रेड लोटस? तो वो कहने लगता है अच्छा बताओ तो तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हें जो चाहिए हम वो देंगे। वो कहता है कि उसे लेवल थ्री का यूनशू स्टोन चाहिए। वो कहता है बस इतनी सी चीज़, ठीक है हम तुम्हें दे देंगे, अब हम इसके बारे में। लेकिन ये जो पतला आदमी होता है ये इस बात से बहुत नाराज होता है और ये उस टकले आदमी से उस रेड लोटस को ले लेता है और कह रहा होता है ये बच्चा हमें बेवकूफ़ बना रहा है और तुम इसकी बातों में आ रहे हो। लेकिन वो टकला आदमी कहने लगता है कि आखिर ये तुम क्या कर रहे हो? ये लोटस कितना ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है और हमें हमारी एकेडमिक रिसर्च के लिए और भी सारी चीज़ें तो जाननी भी ज़रूरी है। अब क्यूंगयुन आता है और बता रहा होता है कि ये जो फायर रेड लोटस है, ये एक्चुअली एक म्यूटेटेड रेड लोटस है, जो कि रेड लोटस और स्पिरिट रेड लोटस के कॉम्बिनेशन से पैदा हुआ है। तो वो टकला आदमी कहता है अच्छा तभी तो मैं सोचूं कि ये रेड लोटस और स्पिरिट रेड लोटस जैसा क्यों लग रहा है, थोड़ा थोड़ा वैसा करके लग रहा था। उसके बाद वो किसी टीचर जैसे शुरू हो जाता है और उन लोगों को लोटस के बारे में सारी जानकारी दे रहा होता है। वैसे मेरा एक सब्सक्राइबर भी है जिसका नाम है डीमन बाबा, अगर आपको उससे कोई बिजनेस टिप्स चाहिए तो आप उसे ले सकते हैं। बड़ा अच्छा सम, समझाता है, लेकिन बड़ा भणवा आदमी भी है। अगर आपको लेना हो तो देखिएगा, वो भणवा ज़रूर कमेंट में ही कहीं होगा, ऐसे ही घूम रहा होगा और बोल रहा होगा कि बहुत अच्छा वीडियो है। उसका नाम डीमन बाबा है। अगर आपको शेयर मार्केट या किसी चीज़ के बारे में जानकारी लेनी हो तो ले सकते हैं उससे, देख लेना, नीचे उसका कमेंट होगा ही और उससे पूछ सकते हो। और फिर सारी बातें समझाने के बाद क्यूंगयुन कह रहा होता है कि ठीक है, तो मैं इस रेड लोटस को अब ले लेता हूँ और जैसा कि तुमने मुझसे वादा किया था, तुम मुझे वो थर्ड लेवल यिन स्टोन भी देने वाले हो, कहीं तुम अपनी बात से मुकर तो नहीं ना जाओगे? तो वो लोग कहने लगते हैं नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, एक सेकंड रैंक एल्केमिस्ट कभी भी अपने वादे से नहीं मुकरता। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि ये स्टार एकेडमी में पहुंच चुका है और हंसते हंसते जा रहा होता है और कह रहा होता है कि मैंने ये कभी भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मुझे ये फ्लेमिंग रेड लोटस मिल जाएगा। अगर उन लोगों को पता चल जाता है कि मैं इस लोटस से क्या क्या करने वाला हूँ तो वो लोग पक्का मेरा पीछा करते और इस लोटस को लेने की अपनी पूरी कोशिश करते हैं। तभी हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पर कोई प्रैक्टिस कर रहा होता है जोर शोर से, और जैसे ही क्यूंगयुन उसे देखता है वो सोच रहा होता है अरे ये तो यही है। और फिर हमें इसका नाम बताया जाता है, इसका नाम होता है शैंग जी, और इसका क्यूंगयुन के साथ काफ़ी अच्छा रिलेशनशिप है। अभी कुछ हाल फिलहाल में इनकी दोस्ती हुई है और ये हमेशा ट्रेनिंग करने के लिए यहीं पर आया करता है। इसका टैलेंट एवरेज है, लेकिन ये बहुत मेहनत करता है और अपनी मेहनत और लगन के सहारे इसने अपने वॉयलेंट ट्रांसफॉर्मेशन रियलम को नाइन्थ लेवल तक पहुंचा दिया है। शैंग जी भी क्यूंगयुन को देख लेता है और वो कह रहा होता है कि जो ब्रदर ये है वो गेट के बाहर गए हैं क्योंकि उन्हें पता चल गया है कि तुमने उनके छोटे भाई को मारा है, इसलिए तुम्हें थोड़ा सावधान रहने की ज़रूरत है। लेकिन क्यूंगयुन कहता है ना, मुझे क्यों सावधान रहना है। मगर शैंग कहने लगता है कि जो वू है वो पहले ही यिन डिफिशियंसी रियलम के फोर्थ लेवल तक पहुंच चुका है। क्यूंगयुन कहता है कि मुझसे बात मत करो, अच्छा ये बताओ कि तुम्हारी प्रैक्टिस कैसे चल रही है। तो शैंग कहने लगता है कि काफ़ी बुरी चल रही है, मैं यिन डिफिशियंसी रियलम में अभी तक ब्रेक थ्रू नहीं कर पाया हूँ, मैं 20 साल का हो चुका हूँ, लेकिन इससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता कि मैं कितनी भी ज़्यादा मेहनत क्यों ना कर लूँ, मैं मैं टैलेंट में हमेशा पीछे ही रहूँगा और कभी भी आगे नहीं बढ़ पाऊंगा। क्यूंगयुन उसे सहारा देके कहने लगता है कि जो तुम्हारी लगन और तुम्हारी मेहनत है वो कभी भी तुम्हें ब्रेक थ्रू करने से नहीं रोक पाएगी, क्योंकि तुम हमेशा उस चीज़ को चाहते हो और आपको तो पता ही है कि आप जिस चीज़ को पूरी शिद्दत से चाहते हो पूरी कायनात आपको उससे मिलाने की कोशिश करती है।
लेकिन रशियन नहीं मिलेगी भाई, बता रहे हैं, बहुत पैसा लगता है। उसके आगे वो कह रहा होता है कि तुम एक काम क्यों नहीं करते हो? तुम अपनी प्रैक्टिस से कुछ समय के लिए पीछे क्यों नहीं हट जाते हो और फिर उसके बाद आगे बढ़ने की सोचना? वो कहता है, क्या प्रैक्टिस से पीछे हट जाऊँ और फिर आगे बढ़ने की सोचूं? और फिर किंगुन उसे समझाने लगता है और कह रहा होता है, ठीक है, मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ। सबसे पहले तुम अपनी आँखें बंद करो और जो मैं कह रहा हूँ उस चीज़ को ध्यान से सुनो। वो अपनी आँखें बंद कर लेता है और फिर किंगुन उसे बता रहा होता है कि मान लो कि तुम हो और तुम्हारे आगे एक बहुत बड़ी चट्टान है। वो चट्टान तुम्हारे रास्ते का चट्टान है और तुम्हें उस चट्टान को तोड़ना है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि तुम कितनी भी लगन से अपनी कल्टीवेशन को पूरा करो या कितनी मेहनत से कोशिश करो, तुम उस चट्टान को ना तो तोड़ सकते हो, ना ही पार कर सकते हो। और यही तुम्हारा टैलेंट है, इसीलिए तुम्हें कुछ अलग सोचना पड़ेगा। वो उसे एक बड़े ही अलग और अजीब तरीके से समझाता है कि देखो, जो किसी भी चीज़ की लाइफ होती है वो कुछ समय के लिए ही रहती है, वो अमर नहीं है। तो तुम एक काम क्यों नहीं करते हो? तुम कल्टीवेशन का अपना एक नया रास्ता क्यों नहीं ढूंढते हो? मतलब सब लोग जैसे मतलब बैठ के कर रहे हैं तो ज़रूरी थोड़ा है कि तुम भी बैठ के करोगे, तुम खड़ा होके करोगे। अरे कल्टीवेशन गलत गलत सोचते रहते हैं। शैंग कह रहा होता हाँ अब मैं समझ गया, मुझे एक कदम पीछे लेना है। और तब तक किंगयुन वहाँ से गायब हो जाता है और दूसरे डायरेक्शन में जाने लगता है। लेकिन वो कहता है रुको, वो डायरेक्शन तो वो तो सीधे वू के रेजिडेंस के पास जाती है। वो भागते हुए जा रहा होता है उसी डायरेक्शन में और कह रहा होता है कि ब्रदर ये मुसीबत में होंगे, उन्हें मेरी ज़रूरत होगी, मुझे वो जल्दी से जल्दी वहाँ जाना होगा। लेकिन जैसे वो पहुँचता है, हमें दिखाया जाता है एक बंदे के हाथ में खून होता है और वो कह रहा होता है ये मरना चाहता था, अच्छा हुआ मैंने इसे मार दिया। इसे देखकर शैंग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है और वो कह रहा होता है वो तुमने उसे मार दिया, मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला हूँ। तो ये जो वो होता है ये शैंग को कह रहा होता है तो क्या हुआ अगर मैंने उसे मार दिया तो? अगर तुम भी मुझे गुस्सा दिलाने की कोशिश करोगे तो मैं तुम्हें भी मार दूंगा, तुम समझ रहे हो? शैंग काफ़ी गुस्से में होता है, उसे लग रहा होता है कि वू ने क्विंगयुन को मार दिया है, इसलिए वो कहता है मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। लेकिन वो जो वू होता है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है शैंग से और सिर्फ अपने एक ही पंच में शैंग के पूरे बॉडी को उसने हिला दिया होता है। और इसी के साथ एपिसोड यहीं पे ख़त्म होता है। अगला एपिसोड भी जल्दी आने वाला है, तो बस बने रहे हमारे चैनल Animeexplains के साथ। और हाँ, एक स्लोगन याद रखना, दो सुबह दो शाम और एक रात। आगे आपको इसका मतलब जल्द ही पता चल जाएगा। तो फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।